नमस्कार साथियो आप सभी का एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है इंडिया जोग्रफी के टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए आज का जो हम सेशन कप्लीट करने वाले हैं वो है उत्तर भारत का विसाल मैदान यानि की Northern Plains of India के बारे में जैसा कि हमने इंडिया के पठार शुरू होता है पूरवी घाट पश्चिमी घाट आदी ये सारी की सारे विसे के बाद में चर्चा की जाएगी लेकिन आज जो हम सेशन स्टार्ट करने वो है उत्तर भारत का विसाल मैदान चर्चा करेंगे इसका निर्मान किस प्रकार से हुआ इसका विभाजन जो इसको उत्तर का विसाल मैदान बोलने का कारण ये है कि जब हम भारत के परपेक्ष में देखते हैं तो भारत के परपेक्ष में सेंटर अगर इसको माना जाए तो नीचे वाला एरिया साउथ हो जाता है उपर वाला उत्तर हो जाता है इधर इस्ट हो जाता है पूरा इसके जश्ट नीचे से ये मेदान जो है हमें देखने को मिलते हैं जो सिवालिक हिमालें जैसे हिमालें खतम होता है सिवालिक हिमालें उसको बोला याता है हिमालियन फ्रेंटल फॉल्ट तो अगर कभी प्रशन आए कि उत्तर भारत के जो मैदान है वो किस तरह से हिमाले से अलग होते हैं तो जो है वो एक फॉल्ट है इसको भरंस बोला याता है वो जो है हिमालियन फ्रेंटल फॉल्ट से ये जो है अलग होते है हिमाले के हिमाले से आगे चर्चा करते हैं इसके बारे में कि इसका निर्माण किस प्रकार से हुआ थो निर्माण अगर हम देखें अगर हाँ इसकी अगर हम चर्चा एक बार मैप की माध्यम से और देखें निर्माण से पहले तो यह किन-किन राज्यों के अंदर फैले हुए विष्टार के बाद आप चर्चा करते हैं इनका निर्माड हुआ थाierto मैड्हा टो इसके लिए हम्हें चलना होगा है है रेहरी हैश जो थे उनकी प्लेट टैक्टोनिक थिरी ती प्लेट टेक्टोनिक का सिधान जो उनके द्वारा दिया गया था उसके उपर कि उसमें जो है भारत जो है जहां वर्तमान इस्तिती भारत की है यूरेशन प्लेट का मतलब एसिया का जो हिस्सा है भारत यह यहां पर शुरू आज से नहीं हुआ करता था यह जो है नीचे जो गोंडव होने के बाद धीरे धीरे यह प्लेट जो है आगे को बढ़ी और इस परकार से हिमाले का निर्मान जो है पूरे पूरी तरह से हुआ हिमाले का निर्मान जो हुआ प्लेट के खिसकने के बाद यहां पर इंडियन प्लेट जो आकर इससे टकराई यूरेशन प्लेट से तो यह हमाले पूरी विसाल परवस संखला हमाले की खड़ी हो गई तस्मीर में अगर हम इधर देखें तो इधर भी हमें यही देखने को मिलता है वरतवान का हमारा भारत यह यहां पर आकर लग गया है और इस तरह से यह आकर लगा हुआ था अब इसी में जो है देखने को मिलता है कि जब हमाले एक तरफ खड़े हो गए पूरी तरह से तो दूसरी तरफ जो है उसके नीचे क्या हुआ तो नीचे जो है उसके मैदान के रूप में वो पूरी जगह जो है ओभर कर आई इस तरह से अगर देखें तो प्लेट जो है इधर से इंडियन प्लेट जो हमें यहां दिखाई दे रही है इंडियन प्लेट यहां से चलकर आई थी हमें ओसिन दिखाई दे रहा है पूरा इंडियन प्लेट चलकर आई और नीचे जो है इंडियन प्लेट कुछ गई और यूरेसियन प्लेट जो थी वो इसके उपर रह गई ये यूरेसियन प्लेट है और ये जो है इंडियन प्लेट है इंडियन प्लेट नीचे गई यूरेसियन प्लेट उपर रह गई तो जब नदियों के द्वारा यहां काफी सारा अवसाद जमा किया गया धीरे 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 अवसाद करने के बाद वो काफी इखटा हुआ और नदियों ने अपना रास्ता एक बना लिया जिस तरह से हमें आज नदियों का जो प्रसार देखने को मिलता है भारत के अंदर जैसे नदियों ने जो अपना रास्ता पूरी तरह से बना लिया और समदर में जाकर वो गिरने लगी इस तरह से इन ये जो मैदान है पूरा का पूरा इसका निर्माड हुआ है उमीद है हमाले इसका मैदान का निर्माड आपको समझ में आया हो पूरी तरह से मैदान के निर्माड क पर ये पढ़ता है जिस तरह से इसके नाम रखे गए हैं उसके आधार पर और भहुत एक विवाजन जो पढ़ता है वो होता है कि इसकी मिट्टी आधी जो इसके अंदर पतार्त मौझूद है में रूप से मिट्टी जो मौझूद है वो किस प्रकार की मिट्टी है उसके आध रैस्थान Goldenalley यहां राजस्थान के मैदान के नामसे जाना जाऔं यहां जो इरिया पड़ता है वो पंजाब अम iki यह diesen तीन डिविजन किये गए हैं उपरी गंगा का मैदान मतलब अपर गंगा मैदान मिडल गंगा मैदान मतलब मद्य गंगा का मैदान और यहां पश्चिम मंगाल के अंदर देखने को मिलता है हमें लोवर गंगा का मैदान अब अपर गंगा का मैदान जो है पूरी तरह से जो है उत्तरप्रदेश के अंदर है उपरी गंगा का मैदान जो है और मिडल प्लेंश जो है जो है जो मद्य गंगा का मैदान है वो उत्तरप्रदेश और बिहार दोनों राज्यों को कवर करता है यहां से यहां तक और जो हमें लोवर गंगा का मैदान देखने को मिलता है वो पश् इसके अंदर किस प्रकार की मिट्टी रिर्दे कंकर आधी पाई जाते हैं किस तरह कि इसके अंदर पदार्थ में देखने को मिलते हैं तो उनके आधार पर विवाजन जो होता है वो भावर छेतर होता है इसके अंदर तराई छेतर होता है बांगर होता है खादर होता है और ड आज के सेशन के बाद हम आगले जो सेशन होंगे उनमें एक एक करके सारी डिटेल्स को पढ़ने वाले हैं कि कौन सा मैदान की क्या के खासिवत बात हैं क्या के विसेश बात हैं उसकी बने रहे हैं वीडियो को सेशन के साथ साथ राज का सेशन पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ ही साथ अगर चैनल बनना है तो सब्सक्राइब बनना बिलकुल न भूलें मिलेंगे अगले सेशन में तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जैहेंद